हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मैं चैनल अमेस्टा, इन इस वीडियो तोड़े, वी विल डिस्कॉस दा इंपोर्टन्ट क्वेस्टिंस अफ ब्लॉक वन, सो लेट स्टार्ट, फिर्स्ट ब्लॉक के फिर्स्ट चाप्टर की बात करें, मेंडेल्स लॉज ऑफ इन्हेरिटन्स, इसमें देख लेते हैं, कौन से हमारे क्वेस्टिंस इंपोर्टन्ट हैं, तो इसमें है, मेंडेल्स लॉज ऑफ जैसे कि दे लॉज ऑफ सेग्रिगेशन, मॉनो हाइब्रिट क्रोस, डाय हाइब्रिट क्रोस, रीजन्स फर मेंडेल्स सक्सेस, कि उन्होंने जो पी के उपर किया था क्यों, वो सक्सेस्फुल रहा, यह आपको पढ़ लेना होगा, अफ कोर्स मानो हाइब्रिट क्रोस, डाय हाइब्रिट क्रोस, दो लॉज ऑफ इंडिपेंडेट असॉर्टमेंट, जो उनके लॉज थे, लॉज अफ सेग्रिगेशन, लॉज ऑफ इंडिपेंडेट के बात कर लेते हैं, इसमें आपको पढ़ के जाना पढ़ेगा, डॉमिनयन्स, कंप्लीट डॉमिनान्स, इनकंप्लीट डॉमिनंस, मल्टिपल आलिलीस, एबियु ब्लइट टाइप आलेलीस in humans, और पढ़ना पढ़ेगा, भेन आपको ऐपिस्टेसिस पढ़ के जाना questions आता epistesis के उपर जिसके types हैं वो भी आपको पढ़ना होगा then little alleles it's also important little alleles player trophy पढ़ लेना होगा आपको अब यहां पर फेनो कॉपी यह भी कई बार short note में आता है फेनो कॉपी तो बस इसमें इतना ही सेक्स डिटर्मिनेशन की बात करें तो इसमें questions आएगा genetic basis of sex determination long question अब है xxxy system zzzw system xxxo system और यह sex determination by ploidy level तो इसमें इस चाप्टर में इतना ही आपको पढ़ लेना होगा अब फोर की बात कर लें इसमें जो है x-linked traits in humans क्या क्या है x-linked traits x-linked traits में आपका आजाएगा red green color blindness hemophilia then 6 g6 pd जो किया glucose 6 phosphate dehydrogenous deficiency यह क्या होता है इसे पढ़ लीजेगा लेस निहान syndrome इसे पढ़ लीजेगा dmd पढ़ लीजेगा dosage compensation पढ़ लीजेगा तो इसमें सिर्फ इतना ही हम बात कर लेते हैं developmental basis of sex determination इसमें आपका आजाएगा intersex important है then free martins बहुत ज़्यादा important है अब जो है आपका यहाँ पर prenatal sex determination कई बार questions आते हैं इसमें से what is prenatal sex determination then यहाँ पर एक question है what is sex differentiation describe the role played by testis determining factor और tdf in this तो tdf का full form भी आ जाता है कि आप देख लीजेगा देना आगे बढ़ते हैं जो six chapter है linkage crossing over and chromosome mapping बहुत ज़्यादा stress देना पड़ेगा आपको इस chapter में कई सारे questions आते हैं इसमें से कि देख लेते हैं यह linkage है कि के बाद देख लीजेगा क्रॉसिंग ओबर क्रॉसिंग ओबर में आपको सब पढ़ना पड़ेगा की what is crossing over why it occurs when it occurs and यह बहुत ज़्यादा important है that is cytological basis of crossing over ठीक है सारे long questions आते हैं और उनी में से आपको short notes भी मिल जाएगा और यह बहुत ज़्यादा important है molecular mechanism of crossing over तो cytological basing of crossing over also the molecular mechanism of crossing over दोनों आपको अच्छे से समझ के पढ़के जाना पड़ेगा देन आपका genetic mapping यह भी पढ़ लीजेगा तो बस इतना ही पहला block complete हो जाता है हमारा six chapter तक तो यह सब था इस video में यह नो आपको वीडियो पसंद आई हो देन प्लीज सब्सक्राइब चैनल और स्टे कनेक्टेड बिकॉस हम आगे भी second तीसरा और चौथा सारे blocks जो important questions है वो हम complete करने वाले हैं तो make sure आपने चैनल को subscribe कर लिया है थैंक्यू सो मच कर दो हम आपको प्रॉप्ट थाजर कर दो कर दो हम इस और दो झापको जो एक नचस्टार्ट श्राइब